High Society एक Romantic Comedy है जिसमें लीड करेक्टर दो बहनों का दिखाया गया है Annabelle और Ora Annabelle और Ora को बच्छपन में कुछ नर्स ने मुस्ती मज़ाग में एक्सचेंज कर दिया था मगर उन्होंने शायद सोचा भी नहीं था कि इसकी वज़े से उनकी life कितनी बदलने वाली है आगे जाकर हम ये देखते हैं कि Annabelle एक बहुत rich family की बेटी है उसका एक बाई है Albert उसके पिता कॉमा में रहते हैं और उसकी मॉम एक high socialite woman है दूसरी और औरा जो एक shopping mall में cash counter पर काम करती है जिसके परिवार का कोई भी member stable नहीं है बड़ा वाई हमेशा नशे में रहता है और मा आए दिन jail penalty के चक्कर कारती रहती है बस है तो एक छोटी सी बेहन रोजा जो कि बहुत sweet है मुवी में दिखाया जाता है कि औरा को अमीर lifestyle बहुत पसंद है और वो आये दिन अमीर लड़कों को अपनी तरफ attract करके उनके साथ गूमती फिरती है इसके साथ ही वो अपने society के police in charge यान के साथ एक relation में है वहीं दूसरी और दिखाया जाता है कि एनबेल के गर पर उसकी मा ट्रिक्स ही आने वाले charity function के तयारी कर रही है और इतने में एनबेल को call आता है और उसे पता चलता है कि वो बचपन में किसी से exchange हो गई थी तो technically ये उसकी real family नहीं है एनबेल अपने father के बहुत close रहती है वो अक्सर उनसे बाते करने उनके room में जाया करती है हाला कि उसके father conscious नहीं रहते मगर एनबेल उनसे काफी connected feel करती है वो उन्हें बताती है कि वो यहां से नहीं जाना चाती और उसके लिए वही उनके parents है अगली सुबह औरा अपने सारे साबान के साथ एनबेल के घर आ जाती है जो originally उसका घर है उसको देखकर ट्रिक्सी बहुत खुश होती है और उसके welcome की तयारी करती है मुवी में यह दिखाया गया है कि Albert अपनी almost new sister औरा के साथ flirt करता है जब औरा अपनी new mom के घर आती है और वहाँ की lifestyle देखकर वो काफी excited हो जाती है क्योंकि उसे हमेशा से ऐसी ही rich family चाहिए थी उसकी new mom भी उसे बहुत प्यार से रखती है और वो अपनी दूसरी बेटी को पाकर बहुत खुश है ट्रिक्सी औरा को शौपिंग पर ले जाती है उसका room decorate करती है और दिन बर उसकी पसंद का खाना खिलाती है इन सारी चीजों में एनावेल कहीं न कहीं अपने आपको अकिला मैसूस करने लगती है उसे ऐसा लगता है कि कुछ दिन पहले तक ये सारा प्यार और attention उसके लिए था मगर अचानक से exchange की news के बाद ये सब बदल चुका है charity function में जब ट्रिक्सी सबको औरा से मिलाती है एनावेल को unwanted feel होता है और वो सोचती है कि उसे भी अपनी real family के पास वापस चले जाना चाहिए वो बहुत ही sensitive लड़की है इसलिए वो अपना सारा सामान पैक करके वहाँ से चली जाती है एनावेल जब अपनी new mom के पास गई तो उसे पता चलता है कि वो लोग काफी पूर है और छोटे से घर में रहते हैं उनके पास designer clothes भी नहीं है एनावेल को थोड़ा सा अजीब लगता है मगर मुवी में एनावेल को बहुत समझदार दिखाया गया है तो वो इन सारी चीजों से adjust कर लेती है एनावेल अपनी new mom से पोच्छती है कि उसके पता कौन है मगर उसकी mom को ये नहीं पता होता कि उसके फादर कौन है एनावेल को ये जान कर बहुत बुरा लगता है मुवी में आगे दिखाया जा रहा है कि एनावेल की बहुत खूब सूरत red color की कार उसके नए गरसे चोरी हो चुकी है इस pitch police officer यान जोकी औरा का boyfriend है वो और एनावेल एक दूसरे को अकसर मिलते रहते हैं और यान उसकी काफी help करता है क्योंकि एनावेल की new mom को activist दिखाया गया है यही कि ऐसा इंसन जो किसी राजने दिख या समाजिक व्यवस्ता में परिवर्दन लाने वाले दल का सदसे होता है और इसलिए वो अपने हक के लिए लड़ती है उनकी टीप एक बड़े से शोरूम के बाहर जाकर लेधर कंस्यूमर्स के खिलाफ प्रटेस्ट करती है और उसी शौप के अंदर औरा और ट्रिक्सी थे मीनवेल एनवेल हर छोटी बड़ जगा पर जॉब इंटर्व्यू दे रही है और उसे अचानक यान का कॉल आता है वो उसे बताता है कि उसकी मा को पुलिस अरेस्ट करने वाली है वो किसी दुकान के बाहर खड़े होकर प्रटेस्ट कर रही है एनवेल यान के साथ अपनी मॉम को बचाने के लिए जाती है मगर और आखो उस शौप के अंदर देख कर वो काफी इरिडेट हो जाती है और उसके कपड़ों पर कलर फिक देती है यान जैसे तैसे ये सब सिचुईशन को संभाल के एनवेल और उसकी मेम को पुलिस स्टेशन लेकर जाता है यान बताता है कि एनवेल पर उस कंपनी के ओनर ने 20,000 यूरो का फाइन क्लेम किया है ये न्यू सुनने के बद एनवेल को जॉब डोनना और भी ज़रूरी हो गया क्योंकि उसके बस इतने पैसे नहीं है कि वो फाइन पे कर सके एनवेल एक पार्टी में जाती है जहां अपने पुराने फ्रेंड से हल्प मागने की कोशिश करती है लेगिन अब वो रिच नहीं है तो उसके फ्रेंड उसे इग्नोर कर देते है पार्टी से जाते वक्त उसका एक फ्रेंड बेन उसे जाब उफर करता है इस पुरी सिचुएशन से अपसेट होकर अपने डैड जो की एक्च्वल में उसके रियाल डैड नहीं थे उनसे मिलने जाती है और वहां से बाहर आते वक्त यान उसकी हल्प करता है ताकि उसे कोई देख न ले वो औरा को जैलेस फिल कलाने के लिए एनावेल के करीब हता है औरा यान से मिलना बंद कर देती है क्योंकि अब यान उसके स्टेटिस का नहीं है यान की जॉब बहुत चूटी है और औरा बड़े लगों के साथ गुमना फिरना चाती है यान और एनावेल को करीब देखकर औरा बहुत जैलेस हो जाती है इसको देखकर यान और एनावेल mandate करते है एनावेल औरा को यान की life में वापस लाने के लिए उसकी help करेगी और बदले में यान उसकी खुई हुई गार डून कर देगा मुवी में दिखाया गया है कि एनावेल अपने फ्रेंड बेन के यहां क्लीनिंग स्टाफ की जॉब एकसर्ट कर लेती है जब वहां से वापस आती है तो यान ने उसकी कार डून ली है वो दोनों एक लंबी ड्राइव पर जाते हैं वो एक दूसरे की कंपनी को बहुत इंजय करते हैं और उसके बाद उन्हें पता लगता है कि औरा किसी फाइव सर होटल में लंच कर रही है और उसको जेलस फील करवाने के लिए वो दोनों वहां जाते हैं और उनका प्लान वर्क भी करता है अनैबल की नगली मौम यानि की ट्रिक्सी उसे काफी मिस कर रही होती है और वो अनैबल से मिलने के लिए उसके घर आ जाती है और उसे पैसो की help offer करती है अनैबल जोकि एक self-sufficient और independent लढ़की है पैसे लेने से इनकार कर देती है उनके conversation में ये भी दिखाया गया है कि कैसे Annabel की new family उसे बहुत पसंद करती है और उसे काफी support करती है Next day Annabel अपने job पर जा रही होती है तब वहाँ यान को देखती है तब वो यान को देखती है कि औरा और यान वापस एक relationship में आ गए है और कहीं न कहीं वो देखकर थोड़ी सी upset हो जाती है Annabel अपने job पर जाती है तो Ben उसे date के लिए offer करता है Annabel बहुत सुंदर सी dress पहन के उसके साथ date पर जाती है Ben उसे समझाता है कि उसकी life में प्यार की कमी है और वो अपने लिए एक ऐसे date की डून रहा है जिसके साथ daily intimate हो सके इसके लिए वो Annabel को पैसे भी देगा Annabel मना कर देती है क्योंकि उसे कुछ समझ नहीं है Dinner date के बाद वो दोनों गर जाते हैं कुछ काम की वज़े से Ben Annabel को छोड़ कर चला जाता है Annabel hand comes से lock हो जाती है और यान को help के लिए बुलाती है आगे कुछ इस तरीके से दिखाया गया है कि Annabel की mom Trixie उसे inform करती है कि उसके dad की तवियत काफी serious है Annabel की पूरी family आखिरी समय में उसके साथ रहती है Trixie का sense of humor काफी अच्छा दिखाया गया है और इतने सारी tension में भी वो अपने tennis coach के साथ affair के बारे में अपने husband से confess कर लेती है Annabel की पूरी family thank you बोलती है और इतने में उसका dad की death हो जाती है क्योंकि Annabel ने band का offer accept कर लिया था वो उसके साथ दूसरे शहर Los Angeles shift होने के लिए ready हो जाती है और जैसे ही plane take off करता है यान उसे रोकने के लिए बहाँ जाता है मगर वो थोड़ा late हो जाता है Annabel ने plane में अपने साथ और दो लड़कियों को देखा और वो देख कर वो काफी shock और confuse हो जाती है वो band से कहती है कि वो उसे वापस उसके family के past drop कर दे फिर Annabel सबसे पहले यान के पास जाती है फिर वो दोनों एक दूसरे से अपनी feelings शेर करते हैं कि वो एक दूसरे को कितना like करते है and they lived happily ever after high social ed movie की IMDB rating 5.3 out of 10 है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक like करके channel को subscribe जरूर कर लेना ताकि मेरे दोस्त ऐसी मज़ेदार और जानदार आवाज आपको आगे भी मिलती रहे